नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं फिर से एसएससी जीडी की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए रीजनिंग के टॉप टेन प्रश्न, जो कि एसएससी जीडी की पूर्व परीक्षाओं से इन प्रश्नों को लिया गया है, इसलिए ये प्रश्न जो है आपको ये बता पाएंगे कि आपकी आगामी परीक्षा में किस तरह के प्रश्नों के आने की संभावना है। तो देखिए, पहला प्रश्न श्रृंखला परीक्षण से। तो श्रृंखला परीक्षण में जब भी प्रश्न आता है तो आप पहले से पहले का अंतर आप देखिए, पहले से पहले का अंतर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ए है और यहां पर जी है, यानी B C D E F G, यानी छह का अंतर। जी है तो H I J K L M, छह का अंतर। एम है और एस है, एम है तो N O P Q R और एस, यानी कि छह का अंतर प्लस छह है। तो बस इतने ही से हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब एस के बाद क्या छह का अंतर आएगा तो T U V W X और वाई, और वाई सिर्फ एक ही विकल्प में है, तो ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, आंसर टिक करके आगे बढ़िए, क्योंकि आपकी परीक्षा में साठ मिनट में अस्सी प्रश्नों को हल करना है, जो कि बेहद कम है, तो स्पीड बढ़ा के रखना पड़ेगा। पूरा पूरा प्रश्न सॉल्व करेंगे तो आपका समय बहुत ज्यादा चला जाएगा। देखिए अगला प्रश्न फिर श्रृंखला समरूपता से है। तो अब इसमें क्या किया गया, पी यू और यू पी इसमें दिखाई दे रहा है, यानी कि जब सारे अक्षर इसमें दिखाई दे, बस इधर के उधर हो जाए, तो समझिए कि अक्षरों का स्थानांतरण कर दिया गया है। अक्षरों का स्थानांतरण के नियम का आप दिमाग से देखिए कि आंखों से क्या किया गया, अगर पता चल जाए तो ठीक, नहीं तो नंबरिंग ट्रिक हमारे पास है ही। तो वैसे अगर हम लोग देखें तो पी यू को यू पी लिख दिया है, फिर आर एस को आर एस को नहीं लिखा, आर एस को छोड़ दिया, पी यू को यू पी और आर को अपने ही जगह तीसरे नंबर पर ही छोड़ दिया है, एस ई को ई एस लिख दिया है। तो अगर आपको समझ रहा है, समझ में आ रहा है तो ठीक, नहीं तो नंबरिंग भी कर सकते हैं। नंबरिंग वाली ट्रिक मैं कई बार बता चुका हूं। तो इसी तरह से आर ए है और इसको, इन दोनों को करना है। आर ए है तो ए आर और जेड को अपनी जगह छोड़ देना है, ओ आर है तो आर ओ लिख देना है, A R Z A R Z A R A R Z R O, यानी हमारा आंसर हो गया सी। मेरे विकल्प स्लाइड देखते हैं आप उत्तर बताने की कोशिश करिए, वीडियो रोक दीजिए, उसके बाद वीडियो आगे बढ़ाइए, तभी आप पूरा लाभ ले पाएंगे। खुद से उत्तर देने का प्रयास करिए। देखिए यहाँ पे दर्पण बना हुआ है, जब दर्पण दाएं बाएं बना रहा है तो ये दर्पण प्रतिबिंब है, लंबवत दर्पण प्रतिबिंब है। दर्पण नीचे या ऊपर बना है तो जल प्रतिबिंब की तरह व्यवहार करेगा। तो जब कुल मिला के दर्पण जिधर रहेगा उधर ही आकृति पलटेगी, यानी कि दर्पण दाईं तरफ है तो आकृति दाएं से बाएं या बाएं से दाएं पलटेगी। अगर दर्पण नीचे या ऊपर है तो आकृति नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे पलटेगी। तो कुल मिला के देखिए ये वृत्त को देखिए, ऊपर बाएं है तो ऊपर ही रहेगा लेकिन दाएं चलाएगा। तो ऊपर दाएं है लेकिन खूब बढ़िया से इधर दाएं नहीं है, थोड़ा सा बीच में आ गया तो ये नहीं होगा। ये भी थोड़ा बीच में आ गया, ऊपर नहीं है, ये भी नहीं होगा। इन दोनों में हो सकता है ऊपर दाएं इसमें भी है, ऊपर दाएं अच्छे से इसमें भी है। तो सी और डी में से कोई एक आंसर होगा। अब इसको देखते हैं हम लोग, इसमें दो लाइनिंग है, इसमें एक ही लाइनिंग है। ऐसा नहीं है कि मेरे दो हाथ हैं तो किसी दर्पण में मेरे एक हाथ हो जाए, तो इसलिए ये वाला विकल्प भी कट गया क्योंकि यहां पर एक लाइनिंग कम है। तो बस इतना ही देखने से हमें पता चले कि आंसर सी है, ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है। अब अगला प्रश्न समरूपता से है, अंक समरूपता। तो अब इसको आप वीडियो रोक के खुद से उत्तर बताने का प्रयास करिए, जब आप बता लें तब देखिए वीडियो को आगे बढ़ाइएगा। मैं अगर रुकूंगा तो वीडियो झूठ मूठ का लंबा हो जाएगा। अब लंबे वीडियो आप लोग देखना पसंद नहीं करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऐसा नहीं है कि चार और पांच के बीच में कुछ लोग सोचेंगे जीरो लिख दिया है, तो चार और नौ के बीच में जीरो लिखेगा तो चार सौ नौ आंसर होना चाहिए, जो कि विकल्प में नहीं है। तो अब हमें कुछ और सोचने की जरूरत होगी। तो वर्ग करके, घन करके, गुणा देके, भाग देके, आपस में जोड़ के, हर तरीके से देखिए जितने पैटर्न पे आज तक आपने प्रश्न हल किए हैं जो आपके अवचेतन मन में है, उन सभी पैटर्न को इस्तेमाल करके देखिए किसी न किसी एक पैटर्न से आंसर आना चाहिए। तो यहां पर एक पैटर्न है, चार और पांच को हम लोग जोड़ देंगे आपस में तो हो जाएगा नौ। अब इसी नौ को चार और पांच को जोड़ देंगे तो हो जाएगा नौ। अब इसी नौ को गुणा कर दीजिए पैंतालीस में तो हो जाएगा चार सौ पांच। उसी तरह से नौ और चार कितना हो जाएगा तेरह, और तेरह को ही गुणा कर दीजिए उनचास में, तेरह गुणे उनचास कर देंगे तो आंसर आ जाएगा छह सौ सैंतीस। हमारा आंसर हो जाएगा बी। तो ये भी पैटर्न भले आपको नहीं प्रश्न आया, लेकिन ये पैटर्न दिमाग में बैठा लीजिए क्योंकि इस पैटर्न पे भी प्रश्न आया है, आ भी सकता है। अब ये देखिए श्रृंखला परीक्षण का प्रश्न है, नॉन वर्बल रीजनिंग से। सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। तो देखिए कुल मिला के अगर इसकी संख्या गिने जाए तो इसमें दो है भुजा, इसमें एक दो तीन चार भुजा है, इसमें एक दो तीन यानी छह भुजा है। तो दो फिर चार फिर छह, तो आप समझ गए होंगे कि आठ भुजा वाली आकृति हमारा आंसर होगी। तो ये कभी हो नहीं सकता आंसर, और ये चार ही दिख रहा है तो ये कभी नहीं हो सकता। इन्हीं दोनों में हमारा आंसर होगा। तो गिनते हैं हम लोग, दो दो चार दो छह दो आठ, इसमें आठ भुजा है, इसमें आठ से ज्यादा दिख रहा है। कुल मिला के हमारा आंसर हो जाता है सी। अब अगला प्रश्न श्रृंखला परीक्षण से है। कभी कभी लास्ट में प्रश्नवाचक चिन्ह देता है और कभी कभी बीच में ही दे देता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ये घटता हुआ क्रम है, अगर आपको घटाने में दिक्कत है तो आप इधर से बढ़ते हुए क्रम में देख लीजिए। पैंतीस में पांच जोड़ेंगे तो चालीस होगा, लेकिन आप माइनस लिखिएगा, माइनस पांच। चालीस में चार जोड़ेंगे तो चौवालीस होता है, तो आप लेकिन माइनस लिखिए क्योंकि आप दाएं से बाएं चलिए तो उल्टा लिखिए। चालीस में सात जोड़ने पर सैंतालीस यानी माइनस सात, चौवालीस है, चौवालीस पैंतालीस छियालीस सैंतालीस माइनस तीन, सैंतालीस है अड़तालीस उनचास माइनस दो, उनचास के बाद तुरंत पचास यानी माइनस एक, यानी माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस पांच। अब आंसर आएगा हमारा माइनस छह से, तो पैंतीस में से छह निकाल देंगे तो हमारा आंसर उनतीस आराम से हंसते हंसते आ जाएगा।
अब देखिए ये क्या कर रहा है, इसकी बात यहीं से समझ में आ गई क्योंकि बी आता है दो नंबर पर, ये लिखा है तीन, इसे ये समझ में आ गया कि शायद ये एक एक बढ़ा के लिख रहा है। उसी तरह से एच आता है आठ पे तो इसने लिखा है नौ, इसकी बातें यहीं से समझ में आ जाती हैं। तो अब हम लोग भी एस है उन्नीस पे तो हम लोग लिखेंगे बीस, सी आता है तीन पर लिखे लेकिन हम लोग लिखेंगे चार, एच आता है आठ पे लेकिन लिखेंगे नौ, ओ आता है पंद्रह पे लेकिन लिखेंगे सोलह, फिर दोबारा है तो फिर लिख देंगे सोलह, और एल आता है बारह पे तो हम लोग लिख देंगे तेरह, और सबको जोड़ के देखेंगे कि कितना आंसर आ रहा है। तो हम जोड़ने में समय नुकसान नहीं करेंगे, जोड़ने में हमारा आता है आंसर अठहत्तर, जो कि विकल्प एम है, आप जोड़ के देख लीजिएगा। अब अगला प्रश्न फिर नॉन वर्बल रीजनिंग से है। तो देखिए दो पत्ती, पत्ती पर कोई एक चीज देखिए, फूल देखिए या पत्ती देखिए, जिस पर आपका निगाह पड़ जाए तो हम पत्ती देखते हैं, आसानी से दिख जा रहा है। दो पत्ती, फिर तीन पत्ती, अब चार पत्ती, अब क्लियर है कि अब पांच पत्ती वाला हमारा आंसर होगा। तो इसमें भी पांच पत्ती, इसमें चार पत्ती, ये कभी नहीं होगा, इसको काट दीजिए। इसमें भी पांच पत्ती, इसको भी काट दीजिए, फिफ्टी फिफ्टी हो गया। अब आंसर आपका या तो ए सी होगा या तो ए होगा। तो इसको अब ए और सी में से कौन होगा ये पता लगाने के लिए अब आपको फूल देखना पड़ेगा। तो फूल के कितने भाग है, एक दो तीन चार पांच छह, छह भाग वाला फूल, ये एक दो तीन भाग वाला फूल, ये छह भाग वाला फूल, छह भाग वाला फूल, तीन भाग वाला फूल, छह भाग वाला फूल। अब नंबर है तीन भाग वाला फूल, तो तीन भाग वाला फूल सी में है अथवा ए में है, तो तीन भाग वाला फूल सी में है, इसलिए हमारा आंसर चला जाता है विकल्प सी के साथ। <coughs> इससे हम लोग क्या सीखा हमने, तो एक बार में आकृति के किसी एक भाग को देखिए, दोनों चीज एक साथ देखेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे। या तो फूल को देखिए तो सब में फूल को देखिए, पत्ती को देखिए तो सब में पत्ती को देखिए, यानी कोई भी आकृति हमेशा जरूरी नहीं कि फूल ही आएगा, आकृति के किसी एक भाग पर ध्यान केंद्रित करिए तो सब में देखिए उसी को, उससे कुछ विकल्प कट जाएंगे, फिर दूसरे भाग को देखिए उससे कुछ विकल्प कट जाएंगे और आंसर मिल जाता है। अब ये देखिए फिर समरूपता का प्रश्न है, तो यहां पर पांच और छह लिखा है तो आसानी से पकड़ में आ जाएगा, छह पांच ग्यारह, ग्यारह का वर्ग कर दिया इक्कीस, फिर आठ और नौ सत्रह, सत्रह का वर्ग हो, जा, हो जाएगा दो सौ नवासी, हमारा आंसर हो जाता है आसानी से सी। समरूपता का प्रश्न है नॉन वर्बल रीजनिंग से, तो इसमें कुछ किया नहीं है, इसने एक वृत्त को हटा दिया और त्रिभुज है तो एक त्रिभुज को हटा दिया, भीतर वाले लग रहा है त्रिभुज को हटा दिया है और भीतर वाले वृत्त को भी हटा दिया, एक को हटा रहा है। तो फिर उसी तरह से भीतर वाले एक वृत्त को हटा दिया जाए, भीतर वाले एक वर्ग को हटा दिया जाए, तो एक वृत्त और एक वर्ग बचेगा, तो वृत्त फिर वर्ग, तो ये वर्ग वृत्त है तो उल्टा है, ये त्रिभुज की कोई बात नहीं थी, वर्ग वृत्त, वृत्त वर्ग, तो ये सही है। और इसमें हमारा तीन दे दिया है इसलिए गलत है, वर्ग तीन नहीं होना चाहिए, एक ही होना चाहिए था, तो गलत है, हमारा आंसर हो जाता है सी।
तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर भी तब बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है और हमारे आप पेड कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, एसएससी जीडी के रीजनिंग क्रैश कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, तो बहुत ही कम मूल्य में सिर्फ इक्यावन रुपए में आप इस पेड कोर्स से जुड़ सकते हैं। और इसमें आपको क्या क्या मिलेगा, तो विगत परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे गए हैं उसका चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज वीडियो मिलेगा, यानी हल सहित वीडियो मिलेगा। उसके बाद आपको इसका पीडीएफ भी दिया जाएगा ताकि परीक्षा से पहले आप आसानी से प्रश्नों को रिवीजन कर सकें। और बीस ऑनलाइन, बीस ऑनलाइन से ज्यादा ही, कम से कम बीस तो मिलेगा, बीस से ज्यादा ही मॉक टेस्ट मिलेंगे। रीजनिंग के बीस प्रश्नों पे ऑनलाइन मॉक टेस्ट मिलेगा। तो जाके आप इस व्हाट्सएप नंबर पे हमसे संपर्क कर सकते हैं अगर आपको ये कोर्स चाहिए तो। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।